असलामेकुम नाजीन मैं आपकी मेजबार ख़दी जाताज और आप देख रहे हैं एने टेक्नोलोजी इंटल दुनिया का तेज रफ़तार तरीं डेक्स्टॉप प्रोसेसर अप्रैल में पेश करेगा इंटल ने कहा है कि दुनिया के ताकतवर और तेज रफ़तार तरीं डेक्स्टॉप प्रोसेसर को जल्दी पेश कर रही है तफसिलात के मुताविक ये कॉर i9-12900 के S मोडल का 16 कॉर प्रोसेसर है जो 12 जनरेशन स्पेशल एडिशन भी होगा इसमें कुल 16 कोर शामिल है जिन मेंसे 8 कोर परफॉर्मन्स प्रोसेसर है और दूसरी 8 कोर को एफिशन कोर कहा जाता है इसमें 24 त्रेड है और 30 MB की L3 कैशे भी है इस बार इंटल ने प्रोसेसर की क्लॉक स्पीड 5.2 GHz से बढ़ा कर 5.5 GHz की गई है इसके लिए बिजली को 125 से 150 W तक बढ़ाया गया है दूसरी जानिब AMD ने अपने तेज रफ्तार तीन गेमिंग प्रोसेसर का भी इलान किया है जिसकी कीमत 449 टॉलर रखी गई है नासा का चांद पर जाने वाली दूसरी खलाई गारी त्यार करने का एलान नासा ने दूसरी इंसानी कमरी लेंड त्यार करने के मनसूबे का एलान कर दिया है इंसानी कमरी लेंड स्पेस शिटल की तरह होता है जिसमें इंसान बैटकर चांद पर उतर सकता है इंसान को चांद पर दुबारा भेजने के लिए नासा की ये दूसरी बड़ी खलाई परवाज होगी शटल की तामीर के लिए एजंसी तजारती खलाई कमपनियों से एस शटल के लिए तसवरा तजवीज करने का मतालबा कर रही है जो लोगों को चांद के मदार और चांद की सतर तक ले जा सकें नासा का हदफ है कि वो 2026 ये 2007 तक जल्द जल्द इनसानी कमरी लेंड त्यार कर ले नासा ने पहले से ही कमर्शल पार्टनर स्पेस एक्स के साथ कमरी लेंड त्यार करने का मौहिदा कर रखा है जिसका मकसद चांद पर पहली खातून और एक मर्द को भेजना है